अलो दोस्तों आज हम करेंगे सूट की कटिंग देखिए इस परकार से कपड़े को भिचा लेते हैंал। कि बढ़िया से कपड़े को भिचा लेने के बाद हम नाकूंद द्वारा किनारी को भैथा बिल्कुल सई से बैठ जाए ताकि मारी कटिंग करने में कोई दिक्कत ना है कि इस प्रकार से बैठाल लेंगे अब हम आगे तीरा का निसान लगाएंगे इस प्रकार से साथ इंच करती रहा है साथ इंच लगाएंगे क्योंकि यो कुर्ती वाला गला बनेगा पीछे लगवग धाई इंच गहराए रहेगी और गोल गला बनेगा इस प्रकी दोर्ला आम ति दिकíक क्यों अब मूडे के लिए लगवग 6 इंच का निसाल लगाएंगे यहाँ पर भी इन से दिलती रिखाएंच लेंगे यहाँ अब हम छेस्ट का निसान लगाएंगे जोकि सात्रा इंच है तो सुत्रा का निसान यह लगा लिया हमने अब लगवागे इसकी कम्र की लेंद की लंबाई तो यह हम रखेंगे 12 इंच और यहाँ पर बीच में रखेंगे 14 इंच सबाव 7 का निसान लगाएंगे यहाँ पर 17 इंच पॉने ने पर निसान लगाएंगे पॉने ने पर अब इसकी लेंद लंबाई जो है वो 40 इंच है तो हम 40 का 45 इंच पर निसान लगाएंगे इस परकार से अब हम आदा इंच तीरा के साथ से कम करके यहाँ से लखी रहेंगे से यहाँ पर हम राउंड देंगे इस परकार का और हम इस परकार से ऐसे करके इसे तीन निसानों को मिला लेंगे ताकि राउंड अच्छा आ जाए अब हम 9 इंच का निच्छे दावन यानि कि 12 इंच दावन जो बहुत 12 इंच रहेगा निच्छे का तो उसका भी निसान लगाएंगे अब हम सीधी पट्री द्वारा इसे लखीर लेंगे इस परकार से 1.5 इंच का दबाव छोड़ते हुए उस सैट पर हम लखीर रहेंगे यहाँ पर लगबग 2 इंच का दबाव छोड़ा जाता है ताकि हमारे सूट अगर कभी डीला या टाइट करना पड़े तो आसानी से हो जाए यह सत्र इंच है यहाँ पर साड़े चोड़े इंच रहेगा कमर पर और हिप पर रहेगा साड़े सत्रे इंच तो यह साड़े सत्रे लिख लिए हमने बनाते समय भी हमें यहीं द्यान देना होगा हम निसान से कट कर लेंगे इस प्रकार से कटिंग करेंगे यहां से कट कर लेनी है यहां पर कट का लगा लेने है और यहां पर भी एक कट का लगेगा बीच में भी एक लगेगा हम इसे फोल्ड करकर रख लेंगे यह मारा आगे का पला कटा है अभी हम पीछे का काटेंगे तो यह रहा कपड़ा इसमें सिम्टे बहुत ज़्याद है तो हम इस परकार से बिच्छाएंगे पॉल्ड करेंगे इसे इस परकार से और इसके सिम्टे निकालने की कोशिस करेंगे करेंगे अगर निकल गया तो सही है बरना हम दूसरी साट से काटेंगे इस साट से कुछ ज्यादा ही सिम्टे हैं इसलिए नहीं निकल पा रहे हैं अब हम दूसरी साट से कटिंग करेंगे इस तरफ से सिम्टा कम है तो इस तरफ से कटिंग कर लेंगे अब हमें इसके उपर से ही वो कटा हुआ कपड़ा जो है आगे का वो हम रख लेंगे इस प्रकार से हम इसके उपर से रख लेंगे अब हमें यहाँ पर खलाई के लिए निसान लगाने हुए और बढ़िया करके यहाँ पर रखना होगा कपड़े को उपर कपड़ा ताकि फिटिंग सही आजाए कोई पला इदर अदर ना हो बढ़िया से मिलाने के बाद हम चाक से निसान लगा लेंगे आदा एंच छोड़कर इस प्रकार से यहीं से हमें कटिंग करनी है अधर है यहां से इस प्रकार से हमें कटिंग कर लेंगे और अधर है कर दो कर दो अब हम यहां से कुटक रफाएंगे इस पर कार से कुटका लगा लगेंगे एक इधर भी लगेगा यहीं से हमें सिलाई जब लगाएंगे तब हम यहां से सुरू उखरेंगे तब इम कुटके लगा लेते हैं और यहां पर धाइंच रहेगा पीछे गला जो कुर्ती बाला होता है और गोल रहेगा इसलिए पीछे गोल लिख लेंगे अब हम बचे हुए कपड़े से आस्तीन बैठा लेंगे इस परकार से फोल्ड करने के बाद डबल में फोल्ड करना है ताकि हमारी दोनों आस्तीन एक साथ में निकला है इस परकार से उसके जो सिम्टे है वो हाथ द्वारा इस परकार से सही कर लेंगे क्योंकि हमारे पास मैजूद प्रेस नहीं थी बहाँ पर इसलिए हमने हाथों से ही सबाई करने की कोशिश की अगर आप लोगों के पास प्रेस है तब प्रेस से साफ़कत लीजिए अब इस प्रिकार से में चाक से राउंड निसान लगा लेना है कि इस प्रिकार से राउंड निकालते हुए चाक से निसान लगा लेंगे यह से मैं कटिंग करने है कि यह मारे आस्तिन का राउंड हो गया यहां से लंबा इस लगबग सत्रेंच है तो हम साड़े सत्रेंच पर निसान लगाएंगे कि आख साथेंच पर एक इंच का मंदबाव चौडते हुए क्योंकि हमें फ्वोड करनी है आस्तिन और यहां पर मुड़ज हो ए साड़े शात इंच है तो साड़े साथ इंच का निसान लगाएंगे कुछ कि इधर हागे के तरहं चाहर इंच तो साघेए चाहर का शाय आज निसान लगालेंगे अब हम इसमने की द्वारा सीधी लखी रंगे ताकि यह में दिक्कत माऊ होちゃुए कर से यहां से मिध्साल लगाए मशाइक और फिटिंग के लिए हम्हें यहीं से सिलाह लगानी यहां से अब हमें कटिंग कर लेनी है इस प्रिकार से कटिंग कर लेंगे आगे से भी इस तरीके से कटिंग करेंगे यहां पर सबाचारिंज की डिलाई रखेंगे यहां पर हम इसे आस्तिन को खोल लेंगे खोलने के बाद यहां से हमें खलाई की तरफ आदे इंच का कट करना है इस प्रिकार से कटिंग कर लेंगे और यह हमारी आस्तिन कट कर तयार होगे और यह कपड़ा बचा हुआ है इससे हम गला बैठा लेंगे बुकरम बगार बुकरम कुरम जो है वो इसी में जड़ लेंगे यह हमारा सूट बनकर कट कर तयार होगया अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें सेर करें सस्क्राइब करें बाई दोस्तों फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ बाई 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 टोस्तों करें बाई दोस्तों करें साथ